नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel teaching exam overload में। दोस्तों, आज के सेशन के अंतर्गत आपकी जो CTET दिसंबर 2023 की क्लासेस चल रही हैं, उसके अंतर्गत आज आपकी Ctet Paper 2 के अंतर्गत SST की नेक्स्ट क्लास है। इसके अंतर्गत आज हम आपको क्लास 6 हिस्ट्री के चैप्टर नंबर 5 को पढ़ाएंगे, जिसका नाम है राज्य राजा और एक प्राचीन गणराज्य। तो आज का हमारा चैप्टर क्या है? राज्य राजा और एक प्राचीन गणराज्य, जो कि NCERT class 6 history का चैप्टर नंबर 5 है। तो सेशन को शुरू करने से पहले हमारी एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए फिर बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। पहला पॉइंट है इसमें वर्ण। पहला हमारा पॉइंट क्या है? वर्ण है। चलिए देखते हैं। इस समय उत्तर भारत में खासकर गंगा यमुना क्षेत्र में कई ग्रंथ रचे गए। ध्यान रखिएगा, इस समय हमारे उत्तर भारत में खासकर गंगा यमुना का जो क्षेत्र था, जो उत्तर भारत था, उसमें कई ग्रंथ रचे गए। ऋग्वेद के बाद रचे होने के कारण इन्हें उत्तर वैदिक ग्रंथ कहे गए। चूँकि ऋग्वेद के बाद ये रचे गए थे, इसलिए इन्हें क्या कहा गया? उत्तर वैदिक ग्रंथ कहा गया। इसके अंतर्गत क्या क्या आते हैं? सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद तथा कई अन्य ग्रंथ, ब्राह्मण ग्रंथ भी शामिल थे। पुरोहितों द्वारा रचित इन ग्रंथों में विभिन्न प्रकार के अनुष्ठान और उनके संपादन की विधियां बताई गई थी। तो पुरोहितों द्वारा रचित ये ग्रंथ थे और उनमें विभिन्न अनुष्ठान जो किए जाते थे, पूजा पाठ किए जाते थे, उन्हें किस प्रकार करना है और इसका संपादन अर्थात इसको अंत कैसे करना है, इन इस सब चीज़ों की विधियां इसमें बताई गई थी। इनमें सामाजिक नियमों के बारे में बताया गया था। इसमें क्या है, सामाजिक नियमों के बारे में बताया गया कि समाज में किस प्रकार से रहना है, समाज में किस प्रकार का व्यवहार करना है। चलिए आगे देखते हैं। उस समय समाज में कई समूह थे। उस समय समाज में कई समूह थे जिनमें पुरोहित, कृषक, पशुपालक, व्यापारी, शिल्पकार, श्रमिक, मछली पकड़ने वाले तथा जंगल में रहने वाले लोग शामिल थे। तो उस समय समाज में कई समूह थे, जैसे कि पुरोहित, कृषक, पशुपालक, व्यापारी, शिल्पकार जो शिल्प आदि का काम करते थे, श्रमिक होते थे, मछली पकड़ने वाले होते थे तथा जंगल में रहने वाले लोग शामिल थे। वहाँ कुछ पुरोहित तथा योद्धा वैभवशाली थे। ध्यान रखिएगा, कुछ पुरोहित और योद्धा वैभवशाली थे अर्थात उन धनवान थे, और वहीं कुछ कृषक और व्यापारी भी धनवान थे, और कुछ कृषक और व्यापारी भी धनवान होते थे। परंतु कुछ पशुपालक, शिल्पकार, श्रमिक, मछली पकड़ने वाले, शिकारी तथा भोजन संग्राहक निर्धन थे। ध्यान रखिएगा, कुछ लोग जैसे पशुपालक, शिल्पकार, श्रमिक, मछली पकड़ने वाले तथा भोजन संग्राहक निर्धन थे। पुरोहितों ने लोगों को चार वर्गों में विभाजित किया था। यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है कि पुरोहितों ने लोगों को चार वर्गों में विभाजित किया था, जिन्हें वर्ण कहा गया, चार वर्ण कहा गया। इसे चातुर्वर्ण व्यवस्था भी कहते थे। ध्यान रखिएगा, इसे क्या कहते हैं? चातुर्वर्ण व्यवस्था कहते हैं। उनके अनुसार प्रत्येक वर्ण के अलग अलग कार्य निर्धारित थे। इनके अनुसार जो पुरोहित थे, इनके अनुसार प्रत्येक वर्ण के अलग अलग कार्य थे। जैसे पहला वर्ण था, इसमें पहला वर्ण था ब्राह्मण का। पहला वर्ण किसका था? ब्राह्मण का था। ब्राह्मण का काम क्या होता था? वेदों का अध्ययन अध्यापन करना और यज्ञ करना। ब्राह्मण का क्या काम होता था? वेदों का अध्ययन अध्यापन करना और यज्ञ कराना, जिनके लिए उन्हें उपहार मिलता था और इनके बदले इन्हें क्या मिलता था? उपहार मिलता था। दूसरा स्थान शासकों का था। दूसरा स्थान शासकों का था जो क्षत्रिय कहलाते थे। ध्यान रखिएगा, पहला स्थान ब्राह्मणों का था, दूसरा किनका था? क्षत्रिय का था, जो शासक होते थे। इनका काम क्या होता था? इनका काम युद्ध करना होता था और लोगों की रक्षा करना होता था। इनका काम क्या होता था? युद्ध करना होता था और लोगों की रक्षा करना होता था। तीसरे स्थान पर विश्व या वैश्य थे। तीसरे स्थान पर कौन थे? विश्व या वैश्य थे। इनमें कृषक, पशुपालक और व्यापारी आते थे। इनमें कृषक, व्यापारी और पशुपालक और पशुपालक आते थे। क्षत्रिय और वैश्य दोनों को ही करने का यज्ञ करने का अधिकार प्राप्त था। ध्यान रखिएगा, यहाँ यज्ञ नहीं लिखा गया है, यहाँ लिख लीजिएगा, क्षत्रिय और वैश्य दोनों को ही यज्ञ करने का अधिकार प्राप्त था। वर्णों में अंतिम स्थान शूद्रों का था। वर्णों में जो चातुर्वर्ण व्यवस्था थी, जो चार वर्ण निर्धारित थे, उसमें अंतिम स्थान किसका था? शूद्रों का था। इनका काम अन्य तीन वर्णों की सेवा करना था। तो इनका काम जो अन्य तीन वर्ण थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य, इनकी सेवा करना होता था। इन्हें कोई अनुष्ठान करने का अधिकार नहीं था। इन्हें किसी भी प्रकार का पूजा पाठ, कर्मकांड आदि करने का अधिकार नहीं था, यज्ञ आदि नहीं कर सकते थे। प्रायः औरतों को भी शूद्र ही माना जाता था। ध्यान रखिएगा, प्रायः औरतों को भी शूद्र के समान माना जाने लगा। किस काल में? उत्तर वैदिक काल में। ध्यान रखिएगा, जो उत्तर वैदिक काल हुए, जो ऋग्वेद के बाद का जो समय था, उसमें ऋग्वैदिक काल में महिलाओं की काफ़ी इज्जत थी, काफ़ी जो उनका सम्मान था। लेकिन उत्तर वैदिक काल में महिलाओं को भी शूद्र के समान माना जाने लगा था। महिलाओं तथा शूद्रों को वेदों का अध्ययन करने का अधिकार नहीं था। तो महिलाओं को और शूद्रों को वेदों का अध्ययन करने का अधिकार नहीं था। चलिए इसको फिर से एक बार देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है इसलिए कि चातुर्वर्ण व्यवस्था क्या है कि पुरोहितों ने लोगों को चार वर्गों में विभाजित किया, जिन्हें वर्ण कहा गया। इनके अनुसार प्रत्येक वर्ण के कुछ अलग अलग कार्य निर्धारित किए गए। पहला वर्ण ब्राह्मण का, जिसका काम, पहला वर्ण ब्राह्मण का था, जिनका काम वेदों का अध्ययन अध्यापन करना था और यज्ञ कराना था, और इसके बदले इन्हें उपहार मिलता था। दूसरा स्थान शासकों का था, जिन्हें क्षत्रिय कहा गया। इनका काम क्या होता था? युद्ध करना और लोगों की रक्षा करना होता था। तीसरा स्थान विश्व या वैश्य का होता था। इनका काम क्या होता था? इनमें कृषि, कृषक आते थे, पशुपालक आते थे और व्यापारी आते थे। और क्षत्रिय और वैश्य दोनों को ही यज्ञ करने की अनुमति प्राप्त थी। वर्णों में अंतिम स्थान शूद्रों का था, जिसका काम क्या होता था? ऊपर के तीनों वर्णों की सेवा करना होता था और इन्हें कोई अनुष्ठान यज्ञ आदि करने का अधिकार नहीं प्राप्त था। और महिलाओं को भी उत्तर वैदिक काल में शूद्र के समान माने जाना लगा और महिलाओं और शूद्रों को वेदों को पढ़ने का अधिकार नहीं था। ध्यान रखिएगा, वेदों के अध्ययन का अधिकार नहीं था। आगे देखते हैं, पुरोहितों के अनुसार सभी वर्ण का निर्धारण जन्म के आधार पर होता था। पुरोहितों के अनुसार जो सभी वर्णों का निर्धारण था वह जन्म के आधार पर होता था। ऋग्वैदिक काल में ऐसा नहीं था। ऋग्वेद में पुरोहितों के अनुसार जो जो वर्णों का निर्धारण था वह जन्म नहीं कर्म के अनुसार होता था। लेकिन उत्तर वैदिक काल में सभी वर्णों का निर्धारण जन्म के आधार पर होने लगा। उदाहरण के तौर पर ब्राह्मण माता पिता के संतान ब्राह्मण होती थी। उदाहरण के तौर पर ब्राह्मण माता पिता की संतान ब्राह्मण होगी, क्षत्रिय माता पिता की संतान शासक ही बनेगा, क्षत्रिय जो राजा होगा उसका बेटा राजा ही बनेगा, और वैश्य का बेटा वैश्य ही बनेगा, और शूद्र जो होगा वह शूद्र ही बनेगा उसका बेटा। बाद में कुछ लोगों को अछूत भी माने जाने लगा। बाद के समय में कुछ लोगों को अछूत भी माने जाने लगा। अछूत में कुछ शिल्पकार आते थे, शिकारी आते थे तथा भोजन संग्राहक शामिल थे। अछूत में कौन कौन थे, थे? कुछ शिल्पकार होते थे, शिकारी होते थे तथा भोजन संग्राहक शामिल थे। साथ ही इनमें वे लोग भी थे जो शवों को दफनाने या जलाने का काम करते थे। तो इसमें ये लोग भी आते थे अछूत में जो शवों को दफनाना या जलाने का कार्य करते थे। आगे देखते हैं, इन लोगों से संपर्क अपवित्र माना जाता था, इन्हें छुए नहीं दिया जाता था किसी व्यक्ति को, और इनसे जो चीज़ें संपर्क होती थी उन्हें अपवित्र मान लिया जाता था। कई लोगों ने ब्राह्मण द्वारा बनाई गई इस वर्ण व्यवस्था को स्वीकार नहीं किया, लेकिन कई लोगों ने यह जो व्यवस्था बनाई गई थी अछूत और चातुर्वर्ण व्यवस्था, इसको स्वीकार नहीं किया कई लोगों ने। कुछ राजा स्वयं को पुरोहित से श्रेष्ठ मानने लगे थे। कुछ राजा जो थे वह स्वयं को पुरोहित से श्रेष्ठ मानने लगे थे, क्योंकि चातुर्वर्ण व्यवस्था में पहला स्थान किसका था? ब्राह्मण था। लेकिन कुछ राजा पुरोहित से भी अपने आप को श्रेष्ठ मानते थे।
कुछ लोग जन्म के आधार पर वर्ण निर्धारण सही नहीं मानते थे। तो कुछ लोग जन्म के आधार पर वर्ण निर्धारण सही नहीं मानते थे। इसके अतिरिक्त कुछ लोग व्यवसाय के आधार पर लोगों के बीच भेदभाव उचित नहीं समझते थे। कुछ लोगों का यह भी मानना था कि व्यवसाय के आधार पर लोगों का भेदभाव नहीं करना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं। जबकि कुछ लोग चाहते थे कि अनुष्ठान संपन्न करने का अधिकार सबको हो। कुछ लोग का यह मानना था कि यज्ञ आदि, पूजा पाठ आदि करने का जो अधिकार है वह सबको मिलना चाहिए, जाति पात इसमें नहीं होना चाहिए। कई लोगों ने इसकी आलोचना भी की। इस उपमहाद्वीप के पूर्वोत्तर क्षेत्र जैसे कई इलाकों में सामाजिक आर्थिक असमानता बहुत कम थी। ध्यान रखिएगा, जो पूर्वोत्तर भारत था उसमें सामाजिक और आर्थिक असमानता बहुत कम थी। यहाँ पुरोहितों का प्रभाव बहुत ही सीमित था। यहाँ जो था वह पुरोहितों का प्रभाव, प्रभाव बहुत ही सीमित था। तो इसमें आपने क्या क्या सीखा कि चातुर्वर्ण व्यवस्था थी, उसके बाद उसके आगे वाले आने वाले, और ये जो चातुर्वर्ण व्यवस्था थी इसका निर्धारण जन्म के अनुसार होने लगा। उसके बाद कुछ समय बाद अछूत भी बने, अछूत भी माना जाने लगा किन्हीं किन्हीं लोगों को जिनका छूना अपवित्र माना जाने लगा था, और इनमें शिल्पकार, शिकारी तथा भोजन संग्राहक और शवों को दफनाने या जलाने वाले आते थे। चलिए आगे देखते हैं। अब हमारा अगला बिंदु है जनपद। अब हम जनपद के बारे में देखेंगे। जनपद क्या होता था? जो महायज्ञों को कराने वाले राजा होते थे वह अब जन के राजा ना होकर जनपद के राजा माने जाने लगे। तो जो महायज्ञ कराने वाले राजा होते थे वह अब जन के राजा नहीं माने जाने लगे, उस समय जनपद के राजा माने जाने लगे। जनपद का अर्थ क्या है? जनपद का शाब्दिक अर्थ है जन को बसने की जगह जहाँ होती है, जन के बसने की जगह जहाँ होती है, जहाँ एक विशाल जनसमूह बसता है उसे जनपद कहा जाता है, और ये अब जनपद के राजा कहलाने लगे। आगे देखते हैं। पुरातत्वविदों ने इन जनपद की कई बस्तियों की खुदाई की है। दिल्ली में पुराना किला, उत्तर प्रदेश में मेरठ के पास हस्तिनापुर में और एटा के पास अतरंजी खेला इसमें प्रमुख है। ध्यान रखिएगा, पुरातत्वविदों ने कई जनपदों की खुदाई की और विभिन्न साक्ष्य उन्हें मिले हैं, जैसे कि दिल्ली में पुराना किला, उत्तर प्रदेश में मेरठ के पास हस्तिनापुर के पास एटा और एटा के पास अतरंजी खेला और मेरठ के पास हस्तिनापुर। खुदाई से पता चला है कि लोग झोपड़ियों में रहते थे। खुदाई से पता चला है कि लोग झोपड़ियों में रहते थे और मवेशियों तथा अन्य जानवरों को पालते थे। वे चावल, गेहूं, धान, जौ, दाल, गन्ना, तिल और सरसों जैसी फसलें उगाते थे। आगे देखते हैं, लोग मिट्टी के बर्तन भी बनाते थे। इनमें से कुछ धूसर और कुछ लाल रंग के होते थे। इन पुरास्थल में कुछ विशेष प्रकार के बर्तन मिले हैं जिन्हें चित्रित धूसर पात्र कहा गया। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको नोट कर लीजिएगा कि इन जो महाजनपद वाले क्षेत्र थे इनमें से कुछ विशेष प्रकार के बर्तन मिले हैं जिन्हें क्या कहा गया, चित्रित धूसर पात्र कहा गया। इसे इसलिए नाम इसका दिया गया है ताकि इन बर्तनों पर चित्रकारी की गई थी, क्योंकि इनके इन बर्तनों पर चित्रकारी की गई थी। ये आमतौर पर सरल रेखाओं तथा ज्यामितीय आकृतियों के रूप में चित्रकारी इन पर की गई थी। ध्यान रखिएगा, इन पर जो चित्रकारी की गई थी वह सरल रेखाओं और ज्यामितीय आकृतियों के रूप में की गई थी। चलिए आगे देखते हैं। अब हमारा अगला टॉपिक है महाजनपद। हमारा अगला टॉपिक क्या है, महाजनपद है। करीब 2500 साल पहले कुछ जनपद अधिक महत्वपूर्ण हो गए, इन्हें महाजनपद कहा जाने लगा। तो जब जनपद और विशाल हो गए, जब जनपद के राजा की शक्तियां और ज़्यादा बढ़ गई तो वह क्या कहलाने लगे, महाजनपद कहलाने लगे। इनका समय क्या है? पच्चीस सौ साल पहले। मानचित्र चार में कुछ महाजनपद को दिखाया गया, अभी देख लेंगे मा, कुछ महाजनपद। महाजनपद की संख्या कितनी होती थी? सोलह होती थी, ध्यान रखिएगा। महाजनपद की संख्या सोलह थी। प्रमुख महाजनपद जो थे, अधिकतर महाजनपदों की एक राजधानी होती थी। कई जो महाजनपद थे उनकी दो राजधानियाँ भी होती थी, लेकिन अधिकतर महाजनपदों की राजधानियाँ एक ही होती थी। कई राजधानियों में किलेबंदी की गई थी, तो कई राजधानियों में किलेबंदी की गई थी, मतलब चारों ओर एक सुरक्षा दीवार बनाई गई थी। इनके चारों ओर और लकड़ी, ईंट या पत्थर की ऊंचाई की दीवार बनाई गई थी। जो मैं बता रहा हूँ कि इनके चारों ओर सुरक्षा दीवार बनाई गई थी। ऐसा लगता है कि लोगों ने अन्य राजाओं के आक्रमण से डरकर अपनी सुरक्षा के लिए इन किलों के निर्माण किया। ध्यान रखिए, ये जो सुरक्षा दीवार बनाई गई थी, यह क्यों बनाई गई? तो ऐसा माना जाता है कि लोग अन्य राजाओं के आक्रमण से डर कर अपनी सुरक्षा के लिए इन किलों का निर्माण किया था। कुछ राजा अपनी राजधानी के चारों ओर विशाल, ऊंची और प्रभावशाली दीवार खड़ी करके अपनी समृद्धि और शक्ति को भी प्रदर्शन करते थे। तो कुछ राजा ऐसा भी करने के लिए दीवार बनाते थे ताकि उनकी समृद्धि, उनकी शक्ति का भी प्रदर्शन हो सके। इस तरह किले के अंदर रहने वाले लोगों और उस पर क्षेत्र पर नियंत्रण रखना भी सरल हो जाता था। और यह जब दीवार बन जाती थी तो इससे क्या होता था कि किले के अंदर जो लोग रहते थे उन पर नियंत्रण करना भी आसान हो जाता था। चलिए आगे देखते हैं। चित्र देखिए, प्रमुख महाजनपद देखिए, कंबोज, गांधार ये है, कुरु महाजनपद, मत्स्य महाजनपद, शूरसेन जो वर्तमान मथुरा में है, पांचाल, वत्स, कोसल, मल्लराज, वज्जी महाजनपद, अंग और मगध। मगध सबसे शक्तिशाली महाजनपद था। और अश्मक, अश्मक क्या है? दक्षिण भारत का एकमात्र है अश्मक, दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद अश्मक है। चलिए अब आगे देखते हैं। अब इसमें क्या है, महाजनपद में और क्या बदलाव हो गए थे। महाजनपद के काल में राजा सेना रखने लगे थे। राजा जो है वह स्थायी सेना रखने लगे थे। सिपाहियों को नियमित वेतन देकर पूरे साल रखा जाता था। तो महाजनपद काल में लगभग पच्चीस सौ साल पहले राजा स्थायी सेना रखने लगे थे और सिपाहियों को नियमित वेतन दिया जाने लगा था। कुछ भुगतान संभवतः आहत सिक्के के रूप में किया जाता है। आहत सिक्के होते क्या थे? आहत सिक्के किसी विशेष आकृति पर दबाव देकर बनाए जाते थे। इसको भी आप आके पढ़ेंगे, लेकिन सामान्य रूप से यही होता था कि विशेष आकृतियाँ दबाव देकर उस पर बनाई जाती थी, आहत करके बनाई जाती थी, तो वह आहत सिक्के कहलाते थे। अब देखते हैं महाजनपद काल में कर क्या था, कर कैसे होता था, कर कैसे लिया जाता था, टैक्स जो था क्या था। महाजनपद के राजा विशाल किले बनवाते थे। ध्यान रखिएगा, महाजनपदों के जो राजा होते थे विशाल किले बनवाते थे और बड़ी सेनाएं रखते थे, इसलिए उन्हें प्रचुर संसाधनों की भी आवश्यकता पड़ती थी। जब बड़ी सेनाएं रखते थे तो उन्हें धन की भी आवश्यकता अधिक होती थी और अन्य संसाधनों की भी आवश्यकता अधिक होती थी, इसलिए वे इसलिए उन्हें कर्मचारियों की भी आवश्यकता होती थी और उन्हें कर्मचारियों की भी आवश्यकता होती थी। अतः महाजनपद के राजा लोगों द्वारा समय समय पर लाए गए उपहारों पर निर्भर न होकर नियमित रूप से कर वसूलने लगे। तो महाजनपद के राजा क्या सोचे कि समय समय पर जो कर लाए, जो समय समय पर उपहार दिए जाते हैं उस पर हम ना आश्रित होकर हम लगातार नियमित रूप से कर लिए जाने लगे, हम कर वसूलने लगे, तो वह कर लेने लगे थे।
अब कर किस प्रकार के थे, चलिए देखते हैं। फसलों पर लगाए गए कर सबसे महत्वपूर्ण थे। तो फसलों पर जो कर लगाए गए थे वह सबसे महत्वपूर्ण थे, क्योंकि अधिकांश लोग कृषक ही थे, क्योंकि उस समय अधिकांश कृषक लोग ही थे, इसलिए फसलों पर लगाए गए जो कर था वह सबसे अधिक लोकप्रिय और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण था। प्रायः उपज का एक बटे छठवां भाग हिस्सा कर के रूप में निर्धारित था। तो उपज का एक बटे छठवां भाग जो कृषि का था वह लिया जाता था कर के रूप में, जिसे भाग कहा जाता था। जिसे क्या कहा जाता था? भाग कहा जाता था। आगे देखते हैं, कारीगर के ऊपर भी कर लगाया गया था, जो प्रायः श्रम के रूप में चुकाया जाता था। कारीगर के भी ऊपर कर लगाया जाता था और जिसे कारीगर क्या करते थे, श्रम के रूप में चुकाते थे, धन न देकर श्रम करके, अर्थात कार्य करके उस महाजनपद के जो राजा होते थे उनके कुछ कार्य करके चुकाते थे। जैसे कि एक बुनकर, लोहार या सुनार राजा के लिए महीने में एक दिन काम करना पड़ता था। जैसे कि एक बुनकर को, लोहार को या सुनार को राजा के लिए महीने में एक न एक दिन काम करना पड़ता था, तो वे काम करके, श्रम करके अपने कर को चुकाते थे। पशुपालकों को, सॉरी, पशुपालकों को जानवरों या उनके उत्पादों के रूप में कर देना पड़ता था। तो पशुपालक क्या करते थे, या तो जानवर की भेंट कर देते थे, घोड़े, हाथी, कुत्ते, बैल, बकरी दे देते थे, या फिर उनके उत्पाद दे देते थे, जैसे दही, दूध, दही, मट्ठा आदि दे देते थे। तो पशुपालक कैसे कर चुकाते थे, या तो जानवर अपने उपहार में दे देते थे, या जो उन जानवरों से उत्पाद होते थे, जो दूध, दही, मट्ठा आदि होता था, उसको भेंट के रूप में देते थे। तो वो इस प्रकार से अपने कर को चुकाते थे। व्यापारियों को सामान खरीदने बेचने पर भी कर देना पड़ता था। तो व्यापारियों को जो सामान खरीदते थे और बेचते थे उस पर भी कर देना पड़ता था। आखेटकों या संग्राहकों को जंगल से प्राप्त वस्तुएं देनी पड़ती थी। आखेटक और संग्राहक जो वे कैसे कर चुकाते थे, आखेटक क्योंकि वे जंगल से वस्तुएं ही लेते थे, जंगल से वस्तुओं पर निर्भर होते थे, इसलिए वे जंगल से जो वस्तुएं प्राप्त होती थी वो लकड़ियों आदि देके, फल आदि देके अपने कर को चुकाते थे। चलिए आगे देखते हैं। इसमें इंपॉर्टेंट था कि जो कृषि पे कर था वह एक बटे छः, इसको ध्यान रखिएगा, कृषि पे कर कितना था, एक बटे छठवां भाग था। चलिए आगे देखते हैं। अब देखते हैं महाजनपद काल में कृषि में परिवर्तन क्या हुआ। महाजनपद काल में कृषि में परिवर्तन क्या हुआ। इस युग में कृषि के क्षेत्र में दो बड़े परिवर्तन हुए। इसमें क्या हुआ कि महाजनपद काल में दो बड़े परिवर्तन हुए। क्या क्या, हल के फाल के अब लोहे के बनने लगे। तो हल के फाल जो पहले लकड़ी के बनते थे वह अब लोहे के बनने लगे, जिससे कठोर जमीन के और लकड़ी के फाल की तुलना में लोहे के फाल से आसानी से जोता जा सकता था। जो कठिन जमीन होती थी, कठोर जमीन होती थी, सॉरी, तो इससे क्या हुआ कि अब कठोर ज़मीन को लकड़ी के फाल की तुलना में लोहे के फाल से आसानी से जोता जा सकता था। कठोर ज़मीन को लकड़ी के फाल की तुलना में लोहे के फाल से लोहे के ज़्यादा मजबूती होती थी, इसलिए उससे जो जोतने में आसानी होती थी। तो इसलिए क्या हुआ कि लकड़ी के फाल के जगह पे लोहे हल जो बनने लगे, हल के फाल व लोहे के बनने लगे। दूसरा जो बदलाव हुआ उससे क्या हुआ कि दूसरे लोगों ने धान के पौधे का रोपण शुरू कर दिया। धान के पौधे पहले छींट कर बोए जाते थे, लेकिन अब क्या किया, दूसरा बदलाव महाजनपद काल में यह हुआ कि धान का रोपण होने लगा। इससे क्या हुआ, खेतों में बीज छिड़क कर धान उपजाने के बजाय धान की पौध तैयार कर उसका रोपण शुरू कर दिया गया। अब पहले की तुलना में बहुत ज़्यादा पौधे जीवित रह जाते थे। तो रोपण से क्या फ़ायदा हुआ कि पहले की तुलना में अब ज़्यादा पौधे जीवित रह जाते थे, इसलिए पैदावार भी ज़्यादा होने लगी। इसमें कमर तोड़ परिश्रम लगता था। इसमें क्या होता था, कमर तोड़ परिश्रम लगता था। ये काम ज़्यादातर दास, दासी तथा भूमिहीन खेतीहीन मजदूर अर्थात कम्मकार करते थे। तो ये कार्य जो रोपण का था ये कौन करते थे, दास करते थे, दासी करते थे। जो भूमिहीन खेतीहर मजदूर होते थे, जिनके पास कोई भूमि नहीं होती थी, वे करते थे।
आगे देखते हैं, अब हम दो महत्वपूर्ण महाजनपद का सूक्ष्म निरीक्षण देखते हैं। पहला था मगध। पहला सबसे शक्तिशाली जनपद जो था महाजनपद मगध था, उसको देखते हैं। मानचित्र चार में मगध को ढूंढिए। अभी मा-, मानचित्र में मगध को आपको दिखा देता हूँ। बिहार आदि के आसपास का जो क्षेत्र था वह मगध कहलाता था। मगध ये देखिए, मगध ये है। आगे देखते हैं अब चलिए। लगभग 200 साल के भीतर मगध सबसे महत्वपूर्ण जनपद बन गया। लगभग 200 साल के भीतर ही मगध सबसे महत्वपूर्ण जनपद बन गया। गंगा और सोन जैसे नदियों मगध से होकर बहती थी। तो गंगा और सोन नदियों के मध्य में संगम पर यह मगध राज्य बसा था, इसलिए बहुत महत्वपूर्ण जनपद बन गया था। ये यातायात, जल वितरण और ज़मीन को उपजाऊ बनाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण थी। तो ये जो नदियाँ थी वह यातायात के लिए बहुत ही सहायक होती थी, क्योंकि पहले जो यातायात होते थे अधिकतर जल के मार्ग से ही होते थे और जल वितरण इनको मिल जाता था, जल की अच्छी पहुँच थी इनके पास और ज़मीन उपजाऊपन होती थी। जल ज़मीन जो इनकी थी वह उपजाऊपन मिलती था, ज़मीन को उपजाऊपन मिलता था, इसलिए ये महत्वपूर्ण थी। ये जो नदियाँ थी इनके लिए बहुत महत्वपूर्ण थी। मगध का एक हिस्सा जंगलों से भरा था। तो मगध का एक हिस्सा जो था वह जंगलों से भरा था, इस कारण से हाथियों को पकड़कर उन्हें प्रशिक्षित कर सेना के काम में लगाया जा सकता था। तो मगध का एक हिस्सा चूंकि जंगलों से एकदम भरा हुआ था, इसलिए जंगलों से हाथियों को पकड़ा जाता था और उन्हें प्रशिक्षित करके आप अपनी सेना में रख लिया जाता था हाथियों को। यही नहीं, जंगलों से घर, गाड़ियाँ तथा रथ बनाने के लिए लकड़ियाँ भी मिलती थी। और जंगलों से क्या-क्या होता था, घर बनाने के लिए लकड़ियाँ मिलती थी, किले बंदी के लिए लकड़ियाँ मिलती थी और रथ बनाने के लिए भी लकड़ियाँ मिलती थी। इसलिए यह बहुत महत्वपूर्ण महाजनपद बन गया था। इसके अलावा इस क्षेत्र में लौह अयस्क की खदानें भी थी। लौह अयस्क की खदानें भी यहाँ थी। मजबूत औजार और हथियार बनाने के लिए बहुत उपयोगी थी। तो लौह अयस्क से क्या बनते थे, मजबूत औजार और हथियार बनाए जाते थे। आगे देखते हैं, मगध में दो बहुत ही शक्तिशाली शासक बिंबिसार तथा अजातशत्रु हुए। ध्यान रखिएगा, मगध में दो बहुत ही शक्तिशाली शासक बिंबिसार और अजातशत्रु हुए। अन्य जनपदों को जीतने के लिए ये हर संभव साधन अपनाते थे। तो अन्य जनपदों को जीतने के लिए ये हर संभव साधन अपनाते थे। महापद्मनंद एक और महत्वपूर्ण शासक हुए। ध्यान रखिएगा, महापद्मनंद नंद वंश के एक शासक थे, एक और महत्वपूर्ण शासक हुए। उन्होंने अपने नियंत्रण का क्षेत्र इस उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी भाग तक फैला लिया था। तो ये जो महापद्मनंद थे, इन्होंने अपने नियंत्रण का एक क्षेत्र जो था वह उत्तर पश्चिमी भाग तक फैला लिया था। बिहार में राजगृह, जो आधुनिक राजगीर है, कई सालों तक मगध की राजधानी बनी रही। तो मगध की जो कई सालों तक राजगीर राजधानी क्या थी, राजगीर या फिर राजगृह थी, और बाद में पाटलिपुत्र जो आज के पटना है उसको राजधानी बनाई गई। तो बिहार में जो राजगीर था या फिर राजगृह है वह मगध की राजधानी पहले थी, उसके बाद पाटलिपुत्र जो वर्तमान पटना है उसे राजधानी बनाई गई थी। आगे देखते हैं, आगे है तेईस सौ साल पहले मेसिडोनिया का राजा सिकंदर विश्व विजय करना चाहता था। तेईस सौ साल पहले उसी महाजनपद काल के ही दौरान जो महापद्मनंद राजा था उसी के समय पे मेसिडोनिया का राजा सिकंदर विश्व विजय करना चाहता था। पूरी सब तरह सफल न होने के कारण वह मिस्र और पश्चिम एशिया के कुछ राज्यों को जीतता हुआ भारतीय उपमहाद्वीप में व्यास नदी के किनारे तक पहुंच गया। तो पूरी तरह जब सफल न हुआ तो वह मिस्र और पश्चिम एशिया के कुछ राज्यों को जीतता हुआ भारत पहुंचा और वह ब्यास नदी के किनारे पहुंच गया।
जब उसने मगध की ओर कूच करना चाहा तो उसके सिपाहियों ने इनकार कर दिया। तो जब वह मगध की ओर कूच करना चाहा तो उसके सिपाहियों ने इनकार कर दिया। क्यों इनकार कर दिया? क्योंकि वे इस बात पर भयभीत थे कि भारत के शासकों के पास पैदल रथ और हाथियों की संख्या बहुत ज़्यादा थी। तो वे इस बात से भयभीत हो गए थे कि भारत के शासकों के पास पैदल रथ, हाथियों की संख्या बहुत ज़्यादा थी। चलिए आगे देखते हैं। अब दूसरा महत्वपूर्ण महाजनपद था वज्जी। दूसरा महत्वपूर्ण महाजनपद क्या था? वज्जी था। चलिए देखते हैं। जैसा कि तुमने ऊपर पढ़ा, मगध एक शक्तिशाली राज बन गया था। उसके नज़दीक ही वज्जी राज था। ध्यान रखिएगा, उसके नज़दीक ही वज्जी राज था, जिसकी राजधानी वैशाली बिहार में ही थी। तो जो वज्जी राज था वो अभी मगध के आसपास ही था, बिहार में भी पड़ता है और राजधानी इसकी वैशाली थी। यहाँ एक अलग किस्म की शासन व्यवस्था थी जिसे गढ़ या संघ कहते थे। तो यहाँ एक अलग किस्म की शासन व्यवस्था थी जिसे गढ़ या संघ कहते थे। गढ़ या संघ में कोई शासक नहीं होते थे। ध्यान रखिएगा, गढ़ या संघ में कोई एक शासक नहीं होते थे, कई शासक होते थे। कभी कभी लोग एक साथ शासन करते थे, कभी कहीं कभी कभी लोग एक साथ शासन करते थे, जिसमें से प्रत्येक व्यक्ति राजा कहलाता था, प्रत्येक व्यक्ति राजा कहलाता था। ये सभी राजा विभिन्न अनुष्ठानों का एक साथ संपन्न करते थे। तो ये जो राजा होते थे विभिन्न अनुष्ठानों को एक साथ संपन्न करते थे और ये गणतंत्र यहाँ व्यवस्था थी। गणतंत्र मतलब यहाँ प्रजा का शासन था। सभाओं में बैठकर ये बातचीत, बहस और वाद विवाद के जरिए तय करते थे कि क्या करना है और किस तरह करना है। तो इन्हें क्या करना है, कि कैसा निर्णय लेना है, इसे राजा निश्चित नहीं करता था। ये सभाओं में बैठते थे और ये वाद विवाद और बहस करके निश्चित करते थे कि हमें क्या करना है और किस प्रकार करना है। शत्रुओं आक्रमण से निपटने के लिए वे मिलकर चर्चाएं करते थे। शत्रुओं से आक्रमण से निपटने के लिए वे मिलकर चर्चाएं करते थे। स्त्रियां, दास तथा कम्मकार इन सभाओं में हिस्सा नहीं लेते थे। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। वज पूछा जाता है कि वज्जी के गण में, वज्जी के गणतंत्र शासन में कौन कौन भाग नहीं लेता था? तो स्त्रियां भाग नहीं लेती थी, दास भाग नहीं लेते थे और कम्मकार जो भूमिहीन मजदूर होते थे वे इन सभाओं में हिस्सा नहीं लेते थे। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसको नोट कर लीजिएगा ये कि स्त्रियाँ, दास तथा कम्मकार जो वज्जी संघ की सभाएँ होती थी उसमें भाग नहीं लेते थे। वज्जी संघ का यह वर्णन दीर्घ निकाय मिलता है। ध्यान रखिएगा, वज्जी संघ का यह वर्णन जो है वह दीर्घ निकाय में मिलता है। दीर्घ निकाय एक प्रसिद्ध बौद्ध ग्रंथ है। ध्यान रखिएगा, दीर्घ निकाय जो है वह एक प्रसिद्ध बौद्ध ग्रंथ है जिसमें बुद्ध के कई व्याख्यान दिए गए हैं। इसमें बुद्ध के कई व्याख्यान दिए गए हैं। इन्हें करीब तेईस सौ साल पहले लिखा गया था। इन्हें करीब तेईस सौ साल पहले लिखा गया था। अब वज्जी के बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। ये पहला गणतंत्र है। ध्यान रखिएगा, यह विश्व का पहला गणतंत्र है। राजधानी इसकी वैशाली थी। अब अगला टॉपिक है हमारा अजातशत्रु या अजातशत्रु और वज्जी। अजातशत्रु और वज्जी, चलिए देखते हैं। अजातशत्रु वज्जी संघ पर आक्रमण करना चाहता था। तो अजातशत्रु जो शासक था मगध राज का, वज्जी संघ पर आक्रमण करना चाहता था। उन्होंने अपनी मंत्री वरस्कार को बुद्ध के पास सलाह लेने के लिए भेजा। तो उन्होंने अपने मंत्री वरस्कार को बुद्ध के पास सलाह लेने के लिए भेजा। बुद्ध ने उनसे पूछा कि क्या वज्जी सभाएं नियमित रूप से होती हैं तथा उनमें सभी सदस्य उपस्थित होते हैं? तब उन्हें पता चला कि ऐसा होता है। तो उन्होंने कहा कि वज्जीवासी तब तक उन्नति करेंगे जब तक वे पूर्ण और नियमित सभाएं करते रहेंगे, आपस में मिलजुल कर काम करते रहेंगे, पारंपरिक नियमों को पालन करते रहेंगे और बड़ों का सम्मान, समर्थन और उनकी बातों पर ध्यान देते रहेंगे। वज्जी महिलाओं के साथ जोर जबरदस्ती नहीं करेंगे और उन्हें बंधक नहीं बनाएंगे।
शहरों तथा गाँवों में चैत्य का रखरखाव करेंगे, विभिन्न मतावलंबी संतों का सम्मान करेंगे, उनके आने या जाने पर कोई रोक नहीं लगाएंगे। तो ये सब चीज़ें क्या बताई थी गौतम बुद्ध ने बताया कि वज्जी संघ तब तक उन्नति करेंगे जब तक ये जो पॉइंट थे कि वे पूर्ण और नियमित सभाएं करेंगे, आपस में मिलजुल कर रहेंगे और काम करेंगे, पारंपरिक नियमों का पालन करेंगे, बड़ों का सम्मान करेंगे, समर्थन करेंगे, उनकी बातों पर ध्यान देते रहेंगे, महिलाओं के साथ जो जबरदस्ती नहीं करेंगे, बंधक नहीं बनाएंगे, शहरों तथा गाँव में चैत्य का रखरखाव करेंगे, विभिन्न संतों का सम्मान करेंगे और उनके आने या जाने पर कोई रोक नहीं लगाएंगे। चलिए अब एक अन्य टॉपिक देख लेते हैं, अन्यत्र जो दिया जाता है एनसीईआरटी में उसको देख लेते हैं। लगभग 2500 साल पहले एथेंस के लोगों ने एक शासन संस्था की स्थापना की। तो लगभग 2500 साल पहले एथेंस के लोगों ने एक शासन संस्था की स्थापना की। प्रजातंत्र या गणतंत्र कहा गया। यह व्यवस्था लगभग 200 सालों तक चली। यह व्यवस्था लगभग 200 सालों तक चली और इसमें कौन कौन लोग शामिल थे? इसमें 30 साल से ऊपर सभी पुरुषों को पूर्ण नागरिकता प्राप्त थी जो दास नहीं थे। ध्यान रखिएगा, इसमें किसको नागरिकता प्राप्त थी? तीस वर्ष से ऊपर जो सभी पुरुष थे जो दास नहीं थे उन्हें नागरिकता प्राप्त थी। वहाँ एक सभा थी जो महत्वपूर्ण विषयों पर निर्णय लेने के लिए साल भर में कम से कम चालीस बार बुलाई जाती थी। तो वहाँ की सभा लगभग साल भर में चालीस बार बुलाई जाती थी निर्णय लेने के लिए। शासन के कई पदों पर नियुक्तियाँ लॉटरियों द्वारा की जाती थी। शासन के जो कई पद थे उस पर नियुक्तियाँ लॉटरियों द्वारा की जाती थी। सभी नागरिकों को सेना और नौसेना में इस सभा में सभी नागरिक नागरिक भाग लेते थे। सभी नागरिक को सेना और नौसेना में भाग लेना पड़ता था। इसमें यह लिखा गया था, कट गया है, सभी नागरिक को सेना और नौसेना में भाग लेना पड़ता था और इस सभा में सभी नागरिक भाग ले सकते थे। शासन ने कई पद पर लॉटरियों द्वारा की जाती थी। शासन की जो भर्ती थी कई पदों पर लॉटरियों द्वारा की जाती थी, ऊपर बताया गया है। सभी नागरिकों को सेना और नौसेना में अपनी सेवाएं देनी पड़ती थी। वही बात जो इसमें लिखा गया था दो बार रिपीट हो गया है कि सभी नागरिक को सेना और नौसेना में अपनी सेवाएं देनी पड़ती थी। और मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि औरतों को नागरिक का दर्जा नहीं मिला था, औरतों को नागरिकता का दर्जा इसमें नहीं मिला था। व्यापारियों और शिल्पकारों के रूप में एथेंस में रहने और काम करने वाले बहुत से विदेशियों को भी नागरिक अधिकार नहीं मिले थे। ध्यान रखिएगा, व्यापारी तथा शिल्पकार के रूप में जो एथेंस में रहने वाले लोग थे और काम करने वाले लोग थे और बहुत से विदेशियों को नागरिक अधिकार नहीं मिले थे। एथेंस में खदानों, खेतों, घरों और कार्यशालाओं में काम कर रहे दासों को भी नागरिक का अधिकार नहीं मिला था। तो किन्हें किन्हें नागरिकता का अधिकार नहीं मिला था? औरतों को नागरिकता का अधिकार नहीं मिला था, दासों को नहीं मिला था और जो व्यापारी और शिल्पकार के रूप में एथेंस में रहने वाले विदेशी थे उन्हें भी नागरिकता का अधिकार नहीं मिला था। खदानों, खेतों, घरों और कार्यशालाओं में जो काम करने वाले दास थे उन्हें नागरिकता का अधिकार नहीं मिला था। अब कुछ महत्वपूर्ण तिथियां देख लेते हैं। नए शासक जो बने वह लगभग तीन हज़ार साल पहले बने। मोस्ट इंपॉर्टेंट है महाजनपद। महाजनपद लगभग तीन हज़ार साल पहले, इसे नहीं लगभग पच्चीस सौ साल पहले लिख लीजिए, लगभग पच्चीस सौ साल पहले महाजनपद काल का उदय हुआ। सिकंदर का आक्रमण कब हुआ? दीर्घ निकाय का लेखन लगभग तेईस सौ साल पहले हुआ। सिकंदर का आक्रमण और दीर्घ निकाय का लेखन। गण या संघ राज्यों का अंत जो है लगभग पंद्रह सौ साल पहले हो गया था। तो गण या संघ राज्यों का अंत जो है लगभग पंद्रह सौ साल पहले हो गया था। चलिए अब इसका क्विक रिविजन हम लोग देख लेते हैं ऐसे ओरल रूप में कि पहला बिंदु था इसमें या बाद में आई, सॉरी पूर्व वैदिक काल तक शूद्रों को अछूत नहीं माना जाता था, या बाद में आई, मतलब उत्तर वैदिक काल में शूद्रों को अछूत माना जाने लगा। उत्तर वैदिक काल में औरत को भी शूद्र के समान माना जाता था। उत्तर वैदिक काल में क्या हुआ, औरतों को भी शूद्र के समान माना जाने लगा। जनपद का अर्थ क्या होता था? जनपद का अर्थ होता जन के बसने की जगह। और महाजनपद का उदय कब हुआ था? महाजनपद का उदय हुआ था पच्चीस सौ वर्ष पूर्व। कब हुआ था? पच्चीस सौ वर्ष पूर्व। और छः सौ बीसी में, अगर बीसी पूछे छः सौ बीसी में महाजनपद काल का उदय हुआ था। आगे देखते हैं, कौशाम्बी, कौशाम्बी की राजधानी वत्स थी, ध्यान रखिएगा, सॉरी कौशाम्बी वत्स की राजधानी थी, कौशाम्बी वत्स की राजधानी थी। महाजनपद काल में कृषि में क्या बदलाव हुए? हल के फाल के जगह लोहे के फाल बनने लगे और धान को छींट कर बोने के बजाय रोपण किया जाने लगा। और ध्यान रखिएगा, उसके बाद क्या हुआ था कि कृषि में जो कर लिया जाता था वह एक बटे छः लिया जाता था उपज का। कृषि में कर जो लिया जाता था एक बटे छः उपज का लिया जाता था। और मगध जो था वह गंगा व सोन नदी के किनारे था। मगध जो था वह गंगा व सोन नदी के संगम पर पड़ता था। और 200 वर्ष के अंदर मगध सबसे इंपॉर्टेंट बन गया था। यहाँ लोहे की खदानें थी, यहाँ जंगल भी अधिक मात्रा में थे, जिससे हाथी आदि पकड़ कर प्रशिक्षित किया जाता था और लकड़ियों से संबंधित जो जितने भी कार्य होते थे वे भी कर लिया जाता था। राजगिरी राजधानी थी मगध की और बाद में क्या हो गई, पाटलिपुत्र हो गई। उसके बाद उसके बाद क्या हुआ कि लगभग तेईस सौ साल पहले सिकंदर जो मैसेडोनिया का राजा था वह व्यास नदी के किनारे पोरस से लड़ा था, सॉरी झेलम नदी के किनारे पोरस से लड़ा था और व्यास नदी के किनारे आते आते उसकी सेना ने आगे बढ़ने से मना कर दिया था। वज्जी संघ क्या था? गणतंत्र व्यवस्था थी। वज्जी संघ गणतंत्र व्यवस्था थी और ये पहला गणतंत्र विश्व का था। उसके बाद अगला बिंदु हमारा लास्ट था कि पच्चीस सौ वर्ष पूर्व एथेंस में प्रजातंत्र था। पच्चीस सौ वर्ष पूर्व एथेंस में प्रजातंत्र था। यहाँ दो सौ वर्ष तक शासन चला और इसके सदस्य कौन होते थे? तीस वर्ष से पूर्व जो पुरुष होते थे उन्हें नागरिकता प्राप्त थी, औरतों को नागरिकता प्राप्त नहीं थी, दासों को नहीं प्राप्त थी और जो कुछ, कुछ विदेशी रहते थे उन्हें भी नागरिकता प्राप्त नहीं थी। और सभाएं ये कितनी बार करते थे? साल में लगभग चालीस बार करते थे। चलिए फिर इसी के साथ आज के सेशन को हम समाप्त करते हैं। आशा करता हूँ कि आपको ये सेशन पसंद आया होगा। अगर आप इसी तरह के अन्य सेशन को प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए फिर धन्यवाद।